नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Techno Rajasthan में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पटवारी भर्ती 2019-20 के बारे में, जिसके ऑनलाइन फॉर्म्स आज से यानी 20 जनवरी 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं और आप इसका ऑनलाइन फॉर्म्स कैसे घर बैठे मोबाइल से कंप्यूटर से घर बैठे भर सकते हैं, तो कंप्लीट प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। एंड जो पटवारी फार्म भरने की जो लास्ट डेट है आपकी 18 फरवरी 2020 है। तो आपको फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा वो आप सभी इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं। And Rajasthan government job information के लिए Techno Rajasthan App जरूर Download कर लीजिएगा। एंड करंट अफेयर्स जीके के लिए आप हमारी ऐप Download कर लीजिएगा, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो पटवारी का फॉर्म भरने के लिए आप सभी को गूगल के अंदर सर्च कर लेना है Techno Rajasthan डॉट कॉम। जैसा कि मैंने आप सभी को वीडियो के अंदर बताया है वैसा ही आप सभी को सर्च कर लेना है Techno Rajasthan डॉट कॉम। जैसे आप सर्च करेंगे आपके पास हमारी वेबसाइट आ जाएगी, तो आपको हमारी वेबसाइट को ओपन कर लेना है, ठीक है। एंड ओपन करके आपको थोड़ा सा नीचे आना है। उसके बाद जो राजस्थान गवर्नमेंट जॉब वाला सेक्शन आप सभी को ये दिख रहा है, पटवारी वाली पोस्ट है, इसके ऊपर आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। तो इसके ऊपर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, कब से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, कब इसकी लास्ट डेट है, क्या इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और क्या इसके अंदर आपका सिलेबस रहने वाला है। तो पोस्ट आपकी बढ़कर चौवालीस सौ हो चुकी है, यहाँ पर बयालीस सौ आपको दिख रहा है, लेकिन जो बाद में पोस्ट बढ़ा दी गई थी तो आपके चौवालीस सौ पोस्ट हो चुकी है पटवारी भर्ती के अंदर, ठीक है, चार हज़ार चार सौ, ठीक है। तो आप सभी देख सकते हैं एज लिमिट आपकी न्यूनतम अठारह वर्ष अधिकतम चालीस वर्ष है, बाकी कैटेगरी वाइज छूट रहेगी। और इसमें जो एज को आधार माना गया है एक जनवरी 2021 को, ठीक है, एक जनवरी 2021 को इसमें आपकी आयु को आधार माना गया है। एंड जो फीस वगैरह कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी यहाँ पर। उसके बाद आपको नीचे आना है एंड जैसे आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसा आप देख सकते हैं वीडियो में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर जो ये आपको एक बॉक्स मिल जाएगा, इसके अंदर ऑफिशियल नोटिफिकेशन, सिलेबस वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। साथ ही में क्लिक here वाली अप्लाई लिंक है, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास जो S S O I D वाली लिंक ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको अपनी S S O I D password डालकर लॉगिन कर लेना है। एंड जो ये कैप्चा कोड दिख रहा है इसको भी डालकर आपको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद जिस प्रकार के अंदर जो एस एस ओ I D की ऐप्स आएगी उसके अंदर आपको जो रिक्रूटमेंट पोर्टल वाला ऑप्शन है ये वाली ऐप आपको सर्च कर लेना है। नहीं मिल रही तो व्यू जो अदर ऐप के अंदर जाकर भी आपको ये रिक्रूटमेंट पोर्टल वाला ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आपको इसको ओपन कर लेना है, ठीक है दोस्तों। तो आपके पास ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप देख सकते हैं जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है उसके अंदर कौन-कौन सी वैकेंसीज चल रही है। इसके अंदर तीन वैकेंसीज है, जिसमें आपकी Sanskrit school lecturer first grade की भी है, इन्वेस्टिगेटर की भी है एंड जो थर्ड नंबर पे है आपकी पटवारी, ठीक है, पटवारी वैकेंसी जिसका आप सभी काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, तो फाइनली फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आपको अप्लाई now वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा do you want to fetch data from candidate profile. तो अगर आप अपना जो पुराना डाटा है इसके अंदर लाना चाहते हैं तो आपको येस कर देना है, अगर कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो नो कर देना। तो हम यहाँ पर येस कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आपको ये पटवारी वाला ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो पटवारी का फॉर्म भरने के ऑप्शंस खुल जाएंगे कि आपको डिटेल्स में भरना है कि कौन जो आपकी क्या क्या डिटेल्स है, फादर का नाम, माता का नाम, अपना नाम, सब कुछ इसमें भर देना है आपको, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार आपको अपनी डिटेल्स भर देनी है। उसके बाद जो आपके पास पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आएगा, ठीक है, जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। तो बेसिक वाले के अंदर आपको अपने आवेदक का नाम क्या है, candidate name, father's name, mother's name, date of birth, category कौन सी है आपकी, ठीक है, एंड जो आपका कौन सा रिलीजन है, धर्म कौन सा है, हिंदू, मुस्लिम, जैन, सिख, ईसाई जो भी है, तो वो सब कुछ आपको भर देना है। अगर आप विवाहित हो तो मैरिड कर देना और अविवाहित हो तो अनमेरिड कर देना है। एंड आपका जीवन साथी का नाम एंड आपके जो कितने बच्चे हैं जो 2002 के बाद हुआ था, and mobile number, email ID, आपको सब कुछ इसके अंदर एंटर कर देना है। एंड उसके बाद जो आपको अपना एड्रेस भी इसमें डाल देना है। एंड दो ऑप्शन रहेगा कि जो एड्रेस आपके अलग अलग है, परमानेंट या फिर जो आपका जो पत्राचार जो फिक्स एड्रेस है, स्थायी एड्रेस है, तो ये दोनों आपको फिलअप कर देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना है। तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन के अंदर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स भर देनी है। बेसिक डिटेल्स फर्स्ट ऑप्शन रहेगा, उसके बाद जो आपका पर्सनल डिटेल्स वाला रहेगा उसके अंदर आपको अपना गांव सेलेक्ट कर लेना है, कौन से नेशनलिटी से हो आप, जैसे इंडिया के अलावा और भी ऑप्शन जो अन्य देशों को जैसे नेपाल, तिब्बत वालों को भी ऑप्शन दिया जाता है फॉर्म भरने का, तो अपन इंडियन है तो इंडियन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो होम स्टेट है कौन सा आपका है, तो राजस्थान इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद जो गृह जिला जो भी है आपका, अजमेर, कुछ भी आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो आपका ब्लॉक है, ब्लॉक कौन सा है, जैसे हमारे अजमेर के अंदर पिसांगन एंड अलग अलग ब्लॉक्स है, तो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो उसके बाद जो आपको अपनी तहसील, इसके बाद जो विलेज, ये सब कुछ आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो अदर इसमें स्पेशल कैटेगरी है, विशेष श्रेणी के अंदर, जैसे आप पहले फौज में रह चुके हैं तो येस करना है, नहीं हो तो नो करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको ये स्टेटस पूछेगा, स्पोर्ट पर्सन हो तो येस कर दीजिएगा, नहीं हो तो नो कर दीजिएगा। एंड जो एनसीसी का आपके पास सर्टिफिकेट है या प्रशिक्षक रहे हैं तो ये आपको कंप्लीट डिटेल्स इसमें फिलअप कर देनी है। एंड जो एडिशनल अतिरिक्त श्रेणी है उसमें अगर आप जैसे कोई गवर्नमेंट के कर्मचारी हो या फिर टेम्प्रेरी डिपार्टमेंट के अंदर एम्प्लॉय हो या फिर आर्मी पर्सन पर्सन हो तो ये आप इसमें से भर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट भरने के बाद जो आपके पास क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। क्वालिफिकेशन के अंदर आपने सेकेंडरी कहाँ से की थी, कौन सा आपका सब्जेक्ट था, साइंस से था या फिर आर्ट्स से था, कौन कौन से सब्जेक्ट थे, जो रोल नंबर क्या है, रिजल्ट क्या था, फाइनल ईयर पास हो चुका है या क्या परसेंटेज रहे हैं। एंड उसके बाद जो बारहवीं की डिटेल्स, ग्रेजुएशन की डिटेल्स, एंड जो बीटेक वाले हैं, जो भी ग्रेजुएशन वाले हैं वही इसके लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो स्नातक इसमें अनिवार्य है एंड बीटेक वालों को आर एस सी I T की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर।
ठीक है। एंड उसके बाद जो आप यहाँ पे और इसमें जो ऑप्शन दे रखा है कि अगर आपके पास कभी किसी परीक्षा के दौरान चीटिंग से बाहर किया गया था तो आपको यहाँ पे डिटेल्स भर देनी है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड उसके बाद जो आपको पूछेगा आइडेंटिफिकेशन एंड इंक्लोजर, तो इसके अंदर आपको अपना पहचान बतानी है, आपको अपनी जो फ़ोटो सिग्नेचर ये अपलोड कर देना है, सिंपल सा है। और फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा और भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो इसके अंदर आपको अपना थंब इम्प्रेशन एंड जो आपकी फ़ोटो है, सिग्नेचर है, अपलोड कर देना है। उसके बाद जो आपने प्रेफरेंस पूछेगा, ठीक है, कि आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करना चाहते हो, कौन से डिस्ट्रिक्ट को आप फर्स्ट प्रेफरेंस देना चाहते हो, अजमेर, जयपुर, जोधपुर, अलवर, बीकानेर, जो भी आपकी प्रेफरेंस रहती है उस हिसाब से आप अपना अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। एंड उसके बाद जो आपको पेमेंट कार्ड देना है, पेमेंट की डिटेल्स मैं बता चुका हूँ। जो आपको एस सी एस टी के लिए ढाई सौ रुपये है, एम बी सी के लिए, तो सबके लिए अलग अलग यहाँ पे बता रखा है। और ये इसका सिलेबस वगैरह आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है, कि क्या क्या आपके सब्जेक्ट के अंदर आने वाला है। फीस आप सभी देख लीजिए, एक बार फिर से बता देता हूँ। एज लिमिट अठारह से चालीस है। एंड जो जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े चार सौ रुपये, O B C M B C non creamy layer के लिए साढ़े तीन सौ रुपये, एंड जो O B C M B C creamy layer है उनके लिए चार सौ पचास रुपये, S C S T and जो एक्स सर्विसमैन दिव्यांग है पी डब्ल्यू डी उनके लिए ढाई सौ रुपये है। एंड जिनकी पारिवारिक आय ढाई लाख रुपये तक है या फिर ढाई लाख रुपये से कम है उनके लिए भी ढाई सौ रुपये फीस इसमें रखी गई है, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार आप अपना फॉर्म भर दीजिएगा। एस एस I D पे जाना है, उसके बाद रिक्रूटमेंट पोर्टल वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उसके अंदर पटवारी वाला सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन भर देनी है, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता रखा है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप सभी भर दीजिएगा। एंड उसके बाद जो आपका एड्रेस है एंड जो परमानेंट एड्रेस है, टेम्परेरी एड्रेस है, वो आपको भर के नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद जो पर्सनल डिटेल्स है उसके अंदर भी आपको अपनी कंप्लीट जानकारी भर दीजिएगा कि कौन से ज़िले से हो आप, कौन से डिस्ट्रिक्ट से हो, कौन सा गांव है आपका, कौन सी तहसील है, कौन सा आपका ब्लॉक है, सब कुछ आपको इसमें डिटेल्स के साथ भर देना है। और सावधानी से भरिएगा फॉर्म, कुछ भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए आपको। और अगर आप ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं है तो आप जो किसी ई मित्र की दुकान से भी अपना फॉर्म भरवा सकते हैं। एंड जो भी नोटिफिकेशन के अंदर दिशा निर्देश दे रखी है उन सभी को आप सभी को ध्यान से पढ़ लेना है, ठीक है। और जो क्वालिफिकेशन भी आपको सही से भरना है, जो आपके रोल नंबर है, टेंथ के अंदर क्या रोल नंबर थे, ट्वेल्थ के अंदर क्या रोल नंबर थे, ग्रेजुएशन के अंदर क्या रोल नंबर थे, एंड जो कितने परसेंटेज बने हैं आपके, एंड जो किस वर्ष के अंदर आप उत्तीर्ण हुए थे, सब कुछ। एंड जो ग्रुप विषय ग्रुप कौन सा है, जैसे आर्ट्स हो गया, साइंस हो गया, एंड जो आपके यूनिवर्सिटी कॉलेज का नाम, कहाँ से आपने कॉलेज किया था, कहाँ से ट्वेल्थ पास करी थी, सब कुछ जानकारी आपको इस फॉर्म के अंदर भरकर सबमिट कर देना है। एंड उसके बाद जो आपको अपनी आईडी, जो फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करके प्रेफरेंस भर के पेमेंट कार्ड देना है। तो इस प्रकार आप अपना फॉर्म भर सकते हैं पटवारी का, जैसा कि मैंने आप सभी को वीडियो के अंदर बताया है।
और फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आपको सॉल्यूशन बता दूंगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा आप सभी। और आप हमारी ऐप Techno Rajasthan की जो ऑफिशियल ऐप है, यहाँ पर आपको गवर्नमेंट जॉब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी एंड करंट अफेयर्स के लिए आप Rajasthan Current Affairs App दोनों डाऊनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हमारी वेबसाइट पर आपको सिलेबस वगैरह, पटवारी से रिलेटेड अदर गवर्नमेंट जॉब की इन्फॉर्मेशन सब कुछ Techno Rajasthan डॉट कॉम पर मिल जाएगी। ठीक दोस्तों, तो आपको जानकारी देनी थी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much and आप सभी का पटवारी में जरूर सिलेक्शन हो। Thank you so much.